नमस्कार, आज फिर मैं आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत एक विज्ञापन लेखन लेकर आया हूं। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। आपके मित्र ने हेयर कटिंग हेयर अथवा हेयर सैलून की एक नई दुकान खोली है, उसके प्रचार प्रसार हेतु 25 से 50 शब्दों में एक विज्ञापन तैयार कीजिए। ठीक, या तो हेयर कटिंग लिखकर आ सकता है या हेयर सैलून या बाल काटने की दुकान, इनमें से कोई भी नाम हो सकता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ये देख लेंगे कि प्रश्न पूछा किससे संबंध है। तो इसमें कहा गया कि आपके मित्र ने एक हेयर कटिंग की दुकान खोली, उसी का प्रचार प्रसार करना। तो फिर चलो हम शुरू करते हैं। ठीक है, तो फिर हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको ए उत्तर लिख लेंगे। उत्तर लिखने के बाद लिख देंगे विज्ञापन लेखन। अगर विज्ञापन लेखन ना लिखे तो ऐसा भी लिख सकते हैं, हेयर कटिंग सैलून का विज्ञापन। ठीक, दो में से जो अच्छा लगे उसको लिख लेते हैं। फिर उसके बाद पेंसिल या पेन अथवा स्केल की सहायता से हम ये क्या करेंगे, बॉक्स बना लेंगे पूरा इस तरह से। और ये डिजाइन करना चाहें डिजाइन कर दे, नहीं तो लाइन ही खींच दें और नीचे भी जगह छोड़ देंगे पता या स्थान के लिए। फिर उसके बाद क्या करेंगे, हम लिख देंगे शीर्षक। तो विज्ञापन में नाम तो दिया नहीं था आपके मित्र की दुकान का, तो हमने अपने तरफ से आप कोई भी नाम चुनकर लिख सकते हो। तो हमने लिख दिया सुपर हेयर कटिंग सैलून। ठीक, आप भी ऐसे स्टाइल में लिख सकते हैं। और दो छोटे से चित्र बना सकते हैं, एक कैंची बना दिया और दूसरा कंघा बना दिया। इतना बहुत सिंपल सा है बनाना, इजी। देखो कंघा इस तरह से लाइन खींची ये और इस तरह से कर दिया। कैंची में भी हमें बहुत इजी है, ऐसे आप सीधी लाइन खींच सकते, इधर से ऐसी खींच सकते, ये गोला बना देंगे। ठीक है, फिर उसके बाद हमने लिख दिया समय, यानी दुकान कितने समय खुलती है, कब से कब तक। तो यहाँ लिख दिया समय, उसी के नीचे सुबह आठ बजे से एक बजे तक, शाम पाँच बजे से नौ बजे तक। फिर नीचे हमने एक बॉक्स बना दिया और उसमें हेयर कटिंग की सूची लिख दी। तो रेट सूची, तो पहला लिख दिया हेयर कटिंग के चालीस रुपये, दाढ़ी सेविंग के पैंतीस रुपये, मसाज के लिए पच्चीस रुपये, मेकअप के लिए एक सौ पचास रुपये, हेयर कलर के लिए पचहत्तर रुपये। और उसके नीचे फिर हमने लिख दिया पता। ठीक, तो पता क्या है, super hair cutting and salon, shop number चौंतीस, जवाहर नगर, गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश। आप कोई सा भी पता लिख सकते हो जो आपको अच्छा लगे, और चाहे तो इसके नीचे फ़ोन नंबर भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार ये विज्ञापन हमारा पूरा बनकर तैयार हो जाएगा ये। और चाहे तो इसमें आप एक दो स्लोगन भी लिख सकते हैं।
अब ये पूरा विज्ञापन बनने के बाद दिखाई कैसा देता है इसको और देख लेते हैं। जब हमारा पूरा विज्ञापन बनकर तैयार हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। ये देखो आपका उत्तर लिखा, ये बॉक्स है, ये इसका शीर्षक, ये समय, ये रेट सूची, ये स्थान और ये दो चित्र बने हैं। ठीक है, अब विज्ञापन लिखने से पहले कौन-कौन सी सावधानी रखेंगे, तो हमेशा याद रखना कि इसको हम विज्ञापन के फॉर्मेट में बना लेंगे और लिख लेंगे। तो इसके अंदर जो हम बिंदु लिखते हैं, हमेशा ऐसे बिंदुओं का प्रयोग लिखेंगे शब्दों को जो आप आसानी से और सरल ढंग से लिख सकते हो। जो आपको शब्द कठिन और मुश्किल लगते हैं उनका प्रयोग बिल्कुल ना करें। इससे क्या होगा, किसी प्रकार की कोई असिद्धि नहीं होगी और आपके अंक भी नहीं कटेंगे। ठीक, अगर आपके पास कोई ऐसा विषय हो जिस पर आपको विज्ञापन लग रहा हो कि बहुत महत्वपूर्ण है और लिखने में कठिनाई आ रही हो, तो आप वो विषय हमें लिखकर भेज सकते हैं। ठीक, फिर दूसरा, आप इस विज्ञान विज्ञापन को देखकर दो बार क्या करें, कॉपी में बनाकर देख लें। फिर तीसरी बार स्वयं अपने आप बगैर देखे बनाकर देखें और मिलान करके देख लें। अगर किसी प्रकार की कोई गलती हो तो उसमें सुधार लेंगे, और अगर गलती नहीं तो समझ लो आपने बनाना सीख लिया। इसी प्रकार से हम दूसरे विषयों का भी अभ्यास करेंगे और कम समय में आप विज्ञापन बनाना सीख जाएंगे। अगर विज्ञापन से संबंधित कोई समस्या हो या कठिनाई हो तो हमें कमेंट करके अवश्य बताएं, और ये भी बताएं कि आपने विज्ञापन को लिखना कितने समय में सीखा था और उसके लिए कौन-कौन सी कठिनाई आई थी, आई थी और विज्ञापन में आपको क्या कठिन लगता है उसके लिए भी कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगर आपने इस तरह से विज्ञापन परीक्षा में साफ सुथरा, स्वच्छ, शुद्ध और काट छाट रहित बनाया तो आपको निश्चित तौर में पूरे में पूरे अंक मिलेंगे। तो आशा करता हूं कि आप विज्ञापन बनाना सीख गए होंगे या समझ गए होंगे। तो फिर हमें कमेंट करके बताइएगा। तो फिर आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।